क्या दोस्तों आपको पता है हाल ही में भारत में सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किस राज्य में किस नदी पर किया गया? और एक ऐसा देश, एक ऐसा संशोधन हमारे सामने आया है कि तकरीबन 1100 साल पुराने 425 सोने के सिक्के किस देश में मिले। और हाल ही में हमारे विश्व में सबसे हाई स्पीड इंटरनेट यानी कि 178 टीबीपीएस यानी कि 178 टेराबाइट पर सेकंड की इंटरनेट स्पीड कहां पर, यह एक विश्व रिकॉर्ड भी है। तो दोस्तों ऐसे ही बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का 26 अगस्त का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। तो यह वीडियो आप लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और दोस्तों हमारे वीडियो के क्वेश्चन की PDF File नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन निम्न में से किस नदी पर किया गया? यहां आप इमेज में भी देख सकते हैं, नदी पर इस तरह का भारत का सबसे लंबा रोपवे जिसका उद्घाटन हाल ही में ब्रह्मपुत्र नदी में किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ब्रह्मपुत्र रिवर। लेकिन ब्रह्मपुत्र हमारे भारत देश के किस राज्य में बहती है? तो अरुणाचल प्रदेश और असम में। लेकिन इस रोपवे का उद्घाटन किस राज्य में किया गया, वो भी एक क्वेश्चन बनता है कि असम में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किया गया है। क्लियर? असम राज्य में ब्रह्मपुत्र नदी पर हमारे भारत के सबसे लंबे नदी पर बने इस रोपवे का उद्घाटन किया गया। और रोपवे की कुल लंबाई कितनी है? 1.8 किलोमीटर। और यह रोपवे किसको आपस में जोड़ता है? गुवाहाटी और उत्तर गुवाहाटी को। तो इस रोपवे का संचालन गुवाहाटी के कचहरी घाट से उत्तरी गुवाहाटी के डोल गोविंदा मंदिर के बीच किया जाएगा। और यहां आप देख सकते हैं, तो आप मजा ले सकते हैं इस रोपवे का यदि आप गुवाहाटी गए तो। और जब इस रोपवे को बनाया गया है ब्रह्मपुत्र रिवर पर, असम के बारे में तो मैंने आपको कई बार बताया कि असम के वर्तमान चीफ मिनिस्टर कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। और असम के वर्तमान राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी। और असम की कैपिटल का नाम है दिसपुर और असम का सबसे बड़ा शहर है गुवाहाटी। क्लियर? लेकिन अब हम ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में भी जान लेते हैं। तो ब्रह्मपुत्र का उद्गम कहां से होता है? तिब्बत में पुरंग जिले में स्थित मानसरोवर झील के निकट। तो यहां आप मैप में देखिए कि यहां है तिब्बत और तिब्बत में यहां है दोस्तों मानसरोवर झील। और यहां से यह हमारी ब्रह्मपुत्र रिवर का उद्गम स्थान और यहां से आगे बढ़ते हुए अरुणाचल प्रदेश, यहां से आगे बढ़ते हुए असम और यहां पर वो बांग्लादेश में यहां गंगा से मिल जाती है और आगे चलते हुए यह बे ऑफ बंगाल में। तो क्लियर रास्ता। तो अरुणाचल प्रदेश में एक और क्वेश्चन बनता है कि तिब्बत में बहते हुए यह नदी भारत के किस राज्य में प्रवेश करती है? अरुणाचल प्रदेश में। और ब्रह्मपुत्र नदी की कुल लंबाई कितनी है? तो यहां से आगे बढ़ते हुए यह तकरीबन 2900 किलोमीटर ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई है। और हमारे भारत देश में जब अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र रिवर का प्रवेश होता है तो विभिन्न राज्यों में, विभिन्न देशों में ब्रह्मपुत्र के अलग-अलग नाम है। वो कौन-कौन से, वो भी हम जान लेते हैं। तो ब्रह्मपुत्र रिवर के विभिन्न नाम, तिब्बत में सांगपो या सांपो। तो यहां से जब यह तिब्बत से इस नदी का उद्भव होता है तो यहां पर नाम है सांगपो रिवर। और यहां से आगे बढ़ते हुए जब अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र रिवर प्रवेश करती है तो नाम हो जाता है देहांग। क्या? देहांग। और यहां अरुणाचल प्रदेश से यहां असम में ब्रह्मपुत्र रिवर का नाम है ब्रह्मपुत्र रिवर ही। लेकिन असम से आगे बढ़ते हुए बांग्लादेश में जब यह ब्रह्मपुत्र रिवर का प्रवेश होता है तब नाम हो जाता है जमुना। क्या? जमुना। और यह जमुना रिवर जब यह गंगा से बांग्लादेश में जिस स्थान पर मिलती है तो गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा जिसे मेघना कहा जाता है। क्लियर दोस्तों? तो बस इसी तरह हाल ही में दोस्तों मैं जिस तरह मैं आपको कंटेंट समझा रहा हूं तो हमारे इंडियन जियोग्राफी की दृष्टि से यदि आप क्लास वन की Examination की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपको पढ़ना ही चाहिए। और ब्रह्मपुत्र के किनारे स्थित शहरों की बात करें तो कौन-कौन से शहर ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर बसे हुए हैं? डिब्रूगढ़, तेजपुर एवं गुवाहाटी। और ब्रह्मपुत्र में स्थित माजुली द्वीप, क्या नाम मत भूलिएगा, यह माजुली आइसलैंड है वो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। और जिसका हम क्षेत्रफल की बात करें तो वर्ग किलोमीटर, कितने वर्ग किलोमीटर में है? नौ सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर में यह माजुली द्वीप है। और यहां आप इमेज में यह येलो कलर में देख रहे हैं, तो यह है माजुली आइसलैंड। किस नदी में स्थित है? ब्रह्मपुत्र नदी में। और विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप भी है। अब बात करते हैं दोस्तों दूसरे क्वेश्चन की।
हाल ही में यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के रिसर्चर्स ने कितनी इंटरनेट स्पीड का नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? दोस्तों आप सोच भी नहीं सकते, क्या वाकई में इतनी ज्यादा इंटरनेट स्पीड आ सकती है? और यह चौंकाने वाला संशोधन है। और शोधकर्ताओं ने इस एक्सपेरिमेंट के जरिए 178 टीबीपीएस यानी कि टेराबाइट पर सेकंड की स्पीड दर्ज की है। एक सेकंड में 178 टेराबाइट आप डाउनलोड कर सकते हैं और इस तरह का नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन ने। तो देखो, पहले तो हम इस कंप्यूटर की इंटरनेट स्पीड के कुछ मानदंड है इसी के बारे में बताता हूं। 1024 एमबीपीएस यानी कि मेगाबाइट पर सेकंड, जिसे बोलते हैं 1 जीबीपीएस यानी कि 1 गीगाबाइट पर सेकंड। और 178 टीबीपीएस को अगर हम जीबीपीएस में तब्दील करें तो ये एक लाख अठहत्तर हजार जीबीपीएस तक का होता है। और आमतौर पर भारत में एमबीपीएस की स्पीड कितनी मिलती है? 50 एमबीपीएस से लेकर 100 एमबीपीएस तक की हमारे भारत देश में आमतौर पर यह स्पीड है। हाँ, कुछ जगह पर गीगाबाइट में भी स्पीड है जीबीपीएस। और हाल ही में 178 टीबीपीएस यानी कि एक लाख अठहत्तर हजार जीबीपीएस को दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट बताया जा रहा है। और कहां पर? यह लंदन में। तो पहले यह रिकॉर्ड किस देश के नाम था? इससे पहले जापान के पास यह रिकॉर्ड था, जहां 172 टीबीपीएस की स्पीड यूज की गई थी। और यदि 178 टीबीपीएस की स्पीड मिलती है तो नेटफ्लिक्स की जो एक वेब सीरीज है आपने कहीं देखी होगी, तो यहां इसका पूरा डेटा आप वन क्लिक में वन सेकंड में डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेटफ्लिक्स या दूसरे ओटीटी प्लेटफॉर्म के सभी कंटेंट को आप एक सेकंड में ही डाउनलोड कर सकते हैं। और यह कैसे संभव हुआ वो भी आप सोच रहे हैं, तो देखो कैसे संभव हुआ। आमतौर पर नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर में 4.5 टेराहर्ट्ज का यूज किया जाता है, लेकिन इस, इस एक्सपेरिमेंट में क्या यूज किया गया तो 178 टीबीपीएस की स्पीड हासिल करने के लिए यह शोधकर्ताओं ने 16.8 टेराहर्ट्ज का यूज किया और स्पीड मिली है 178 टीबीपीएस। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में 1100 साल पुराने इस्लामिक काल के दुर्लभ सिक्के किस देश में मिले? दोस्तों यहां आप इमेज में देख रहे हैं, यह सोने के सिक्के हैं। तकरीबन 425 ऐसे सिक्के मिले हैं और यह 1100 साल पुराने हैं। तो यह इस्लामिक काल के दुर्लभ सिक्के एक यहूदी देश। आंसर पता चल गया, इजरायल देश में मिला है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है इजरायल। तो देखो, इजरायल के पुरातत्वविदों ने घोषणा की है कि उन्हें यवन शहर के पास रक्षित संपत्ति की खुदाई के दौरान शुरुआती इस्लामिक काल के सोने के सिक्के का खजाना मिला है। और इसमें सोने के कुल मिलाकर कितने सिक्के मिले हैं? 425 सिक्के मिले हैं। यदि आपको 425 सिक्के मिल जाए तो लॉटरी लग जाएगी ना। ओके दोस्तों, मेहनत कीजिएगा, आपको नौकरी मिलते ही लॉटरी लग जाएगी। और इनमें से अधिकतर लगभग 1100 साल पहले अब्बासिद काल के सिक्के हैं। किस काल के? अब्बासिद काल के यह सिक्के मिले हैं। और यदि आप Examination में प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको सिंधु संस्कृति यानी कि हमारी जो संस्कृति है, पुरानी संस्कृति, इनसे जुड़े हुए यह क्वेश्चन भी सेट किए जा सकते हैं। चौथा क्वेश्चन, राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर परिषद के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? यहां हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि गलत है। और इसी पैटर्न के बहुत से क्वेश्चन Examination में पूछ लिए जा सकते हैं, खासतौर पर क्लास वन टू Examination में। और हाल ही में जब यह राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर परिषद का गठन किया गया है तो बहुत ही अच्छी खबर है और इसी के बारे में डिटेल में आपको जान लेना चाहिए। तो चलिए इस क्वेश्चन के दोनों सेंटेंस को हम ध्यान से पढ़ते हैं, क्योंकि कौन सा कथन गलत है वो हमें ढूंढना है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होंगे, बिल्कुल सही बात है। और परिषद के सदस्य का कार्यकाल नामित किए जाने की तारीख से पांच वर्ष के लिए होगा। मैंने पढ़ा है और इसीलिए मालूम है कि यह पांच वर्ष का कार्यकाल नहीं होगा। परिषद के जो पदेन सदस्य है, पदेन अध्यक्ष, उनके कार्यकाल पांच साल के हो सकते हैं, लेकिन यह जो सदस्य है उनका कार्यकाल सिर्फ तीन साल का होगा। इसलिए यहां जो दो नंबर का सेंटेंस है वो सही नहीं है, यानी कि हमारा आंसर बन जाता है केवल दो। और बात करते हैं राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर परिषद की, तो इसका जो किस तरह का गठन है वो हम आपको बताते हैं। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है? पदेन अध्यक्ष होंगे। दोस्तों याद रखो, राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर परिषद के पदेन अध्यक्ष कौन होंगे? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री। और पदेन उपाध्यक्ष कौन होंगे? सामाजिक न्याय तथा अधिकारिता राज्य मंत्री। और इसके अलावा सभ्य टीम में कौन-कौन शामिल होंगे? तो परिषद के अन्य सदस्यों में विभिन्न मंत्रालय या विभागों के प्रतिनिधि, ट्रांसजेंडर समुदाय के पांच प्रतिनिधि, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के प्रतिनिधि, और राष्ट्रीय महिला आयोग के भी प्रतिनिधि, क्या नेशनल कमीशन फॉर वीमेन के भी यह जो अध्यक्ष है या तो कोई इनके द्वारा नामित इस व्यक्ति को भी राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर परिषद में शामिल किया जाएगा। इसके अलावा राज्य सरकारों और संघ शासित प्रदेशों के भी प्रतिनिधि और गैर सरकारी संगठन यानी कि एनजीओ का प्रतिनिधित्व करने वाले विशेषज्ञ भी इस परिषद में शामिल होंगे। लेकिन कार्यकाल कितने साल का होगा? तीन साल का। और यदि किसी भी मंत्रालय के मिनिस्टर को इसका पदेन अध्यक्ष घोषित किया जाता है तो यह व्यक्ति इलेक्शन के बाद पांच, पांच साल के लिए चुना जाता है। तो इस व्यक्ति का कार्यकाल अध्यक्ष के रूप में पांच साल का होगा, लेकिन कोई भी सभ्य है इसका कार्यकाल तीन साल का होगा। तो पदेन सदस्यों को छोड़कर राष्ट्रीय परिषद के सदस्य का कार्यकाल नामित किए जाने की तारीख से तीन वर्ष के लिए होगा। और राष्ट्रीय परिषद सरकार को ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के संदर्भ में नीतियां, कार्यक्रम, कानून और परियोजनाएं तैयार करने के बारे में सलाह देगी। तो यह पता चल गया परिषद का क्या कार्य होगा। पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहा मार्को और लॉरा क्या है? मार्को और लॉरा यह हाल ही में उठे तूफानों के नाम है, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है तूफान। और यह तूफान कहां पर उठे हैं? तो देखो, उष्णकटिबंधीय तूफान मार्को कुछ कमजोर होकर लुइसियाना में टकराया, जहां मैक्सिको की खाड़ी में प्रवेश से पहले ही तेज हवाएं और बारिश शुरू हो गई। और यहां आप देख सकते हैं तो यह हाल ही में यह तूफान उठा है कहां पर दोस्तों? मैक्सिको में। और इसकी रफ्तार कितनी है? करीब 190 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यह तूफान आगे बढ़ रहा है। और दूसरे तूफान का नाम है लॉरा। और यहां आप देख सकते हैं यह लॉरा तूफान को, और यह आगे बढ़ते हुए यहां पर टकराने जा रहा है। तो लॉरा तूफान फ्लोरिडा कीज के लिए बढ़ चुका है, फ्लोरिडा कीज की ओर आगे बढ़ रहा है। और लॉरा की रफ्तार कितनी है दोस्तों, आप चौंक जाएंगे, करीब 285 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। और लॉरा तूफान श्रेणी टू और श्रेणी थ्री के खतरनाक तूफानों में भी बदल सकता है। और यहां आप देख सकते हैं तो इस तूफान की वजह से बहुत से मकान वो भी गिर चुके हैं। तो डोमिनिकन गणराज्य के 10 लाख घरों में अंधेरा है, हैती में सात की मौत हो चुकी है और यहां इसाबेला नदी के किनारे कई घर ढह गए हैं, यहां आप देख सकते हैं। और हैती की राजधानी में कमर तक गंदा पानी भर गया है। इसी तरह का हाल ही में दो तूफानों ने दो देशों को हिलाकर रख दिया है। तो दोस्तों आपको वर्ल्ड जियोग्राफी की दृष्टि से इन दोनों तूफानों के आपको नाम याद रखने हैं।
छठा क्वेश्चन, सुर्खियों में रहा कंडन कोलम परमाणु विद्युत संयंत्र तमिलनाडु के किस जिले में स्थित है, जो पिछले साल मरम्मत की वजह से बंद कर दिया गया था, अब ठीक हो गया है और कार्य करना शुरू कर दिया है। तो कंडन कोलम परमाणु विद्युत संयंत्र तमिलनाडु के तिरुनेलवेली में स्थित है। किस जिले में? तिरुनेलवेली में स्थित है। यहां पे इमेज में देख सकते हैं। तो देखो, हाल ही में कंडन कोलम परमाणु विद्युत संयंत्र में बिजली उत्पादन शुरू हो गया है और शुरुआत में 400 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जा रहा है। कितना? 400 मेगावाट। और चरणबद्ध तरीके से इसकी क्षमता 1000 मेगावाट तक बढ़ाने की उम्मीद जताई जा रही है। तो यह आपको याद रखना है। क्या नाम है? कंडन कॉलम परमाणु विद्युत संयंत्र। और कहां पर स्थित है वो आपको पता चल गया। और यह जब शुरुआत हुई है तो किसके वैज्ञानिकों ने, किस देश के वैज्ञानिकों ने इसमें सहयोग दिया? पिछले वर्ष मई में पहले चरण में इस नियमित रख रखाव के लिए बंद कर दिया गया था। और भारत और रूस के वैज्ञानिकों ने, किसने? भारत और रूस देश के वैज्ञानिकों ने इसके कार्य में हिस्सा लिया है, यानी कि ठीक करने में हिस्सा लिया। सातवां क्वेश्चन, प्रतिवर्ष विश्व गुजराती भाषा दिवस किसकी जयंती पर मनाया जाता है? तो हाल ही में एक भारत के गुजरात राज्य के बहुत ही जाने माने एक कवि जिसका नाम है कवि नर्मद, तो कवि नर्मद की जयंती के अवसर पर विश्व गुजराती भाषा दिवस मनाया जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कवि नर्मद। और यहां पर आप पढ़ सकते हैं गुजराती भाषा दिवस किस कवि की याद में मनाया जाता है? कवि नर्मद की याद में। तो यहां आप देख सकते हैं इस अपने अलग ही तरह की पगड़ी के लिए यह पहचाने जाते हैं साहित्यकार। तो नर्मद जन्म 24 अगस्त 1833 में हुआ और नर्मदा शंकर दवे जिसका पूरा नाम है वो 24 अगस्त को एक सौ सत्तासीवीं जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। यानी कि दो दिन पहले ही 24 अगस्त को हमारे इस साहित्यकार की जन्म जयंती मनाई गई। हमारे प्रधानमंत्री जी ने इस अवसर पर श्रद्धांजलि अर्पित की और उन्होंने ही, यानी कि कवि नर्मद ने ही 1880 के दशक में सबसे पहले हिंदी को भारत की राष्ट्रभाषा बनाने का विचार रखा था। तो एक और क्वेश्चन कि किस व्यक्ति ने भारत हिंदी को भारत की राष्ट्रभाषा बनाने का विचार रखा था? तो इस व्यक्ति ने, कवि नर्मद। और गुजराती साहित्य के आधुनिक युग का समारंभ भी कवि नर्मदा शंकर बोले तो नर्मद से होता है और वे युग प्रवर्तक साहित्यकार थे। और गुजरात के प्रख्यात साहित्यकार मुंशी जी ने उन्हें अर्वाचीनों में आद्य कहा है। तो एक और भी साहित्यकार मुंशी, उन्होंने कवि नर्मद को अर्वाचीनों में आद्य कहा है।
आठवां क्वेश्चन, हाल ही में 500 बिस्तर वाले कोविड 19 अस्थायी अस्पताल का उद्घाटन कहां किया गया? कोविड 19 हाल ही में भारत देश में दिन ब दिन संक्रमित लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है और अस्थायी बिस्तर वाले 500 बिस्तर वाले कोविड 19 अस्थायी अस्पताल का उद्घाटन हाल ही में बिहार में किया गया। कहां पर? बिहार में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बिहार। तो 500 बिस्तर वाले कोविड 19 अस्थायी अस्पताल का उद्घाटन बिहार में कहां किया गया? बिहार की राजधानी पटना के बेहटा में। यहां पढ़ सकते हैं, तो पटना की राजधानी बेहटा में यह कोविड केयर हॉस्पिटल हाल ही में बनाया गया है, 500 बिस्तर वाला है। और धन कहां से आवंटित किया गया इस अस्पताल को बनाने के लिए? तो पीएम केयर्स फंड ट्रस्ट से। कहां से? पीएम केयर्स फंड ट्रस्ट से धन आवंटित किया गया। और बात निकली है इस फंड की और इस अस्पताल की, तो अस्पताल को किसने विकसित किया है? अस्पताल की सुविधाओं और इसके बुनियादी ढांचे का विकास किसने किया है? हमारी डीआरडीओ ने, यानी कि रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने इसके बुनियादी ढांचे का विकास किया है। और पीएम केयर्स फंड में अब तक कुल कितने करोड़ रुपए का दान आया है? तकरीबन 3100 करोड़ रुपए का दान आया है। और इसका खर्च कहां पर किया गया? तो इसमें से 2000 करोड़ रुपए 50,000 वेंटिलेटर खरीदने के लिए खर्च किए गए। प्रवासी मजदूरों की देखभाल के लिए 1000 करोड़ रुपए खर्च किए गए और कोविड वैक्सीन बनाने के लिए 100 करोड़ रुपए प्रोवाइड किए गए हैं। और पीएम केयर्स फंड इसका अधिकतम यूज किया गया है कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए। तो बहुत ही अच्छी बात है। नौवां क्वेश्चन, वित्त मंत्रालय ने कितने रुपए तक के सालाना सकल कारोबार को जीएसटी से छूट दी है? एक साल में सालाना सकल कारोबार वो यदि आपका 40 लाख रुपए तक का है तो आपको जीएसटी से छूट मिलेगी। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 40 लाख रुपए। पहले यह राशि 20 लाख रुपए थी। कितनी? 20 लाख। तो शुरू में 20 लाख रुपए तक के सालाना सकल कारोबार को जीएसटी से छूट थी और अब बढ़ाकर कर दिया गया है 40 लाख। और वर्तमान में अब 28% जीएसटी केवल विलासिता की वस्तुओं पर ही लगता है, यानी कि जीएसटी दर भी घटा कर कर दिया है कम। और किफायती आवास पर कर की दर घटाकर 1% की गई है। क्या? किफायती आवास यदि बनाते हैं तो आपको जीएसटी कितना देना होगा? 1%। और शुरू में जीएसटी रिटर्न भरने वालों की संख्या 65 लाख थी और अब एक करोड़ चौबीस लाख से अधिक हो गई है। यानी कि जीएसटी रिटर्न भरने वालों की संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है।
जीएसटी का पूरा नाम क्या है? Goods and service tax. और संसद के केंद्रीय कक्ष में 30 जून और 1 जुलाई 2017 की मध्यरात्रि को पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की उपस्थिति में इस नई कर व्यवस्था को लागू कर दिया। कब? तो याद रखिएगा यह तारीख 30 जून और 1 जुलाई 2017 की मध्य रात्रि से जीएसटी लागू हुआ। और यह घोषणा किसने की? हमारे राष्ट्रपति, तब हमारे राष्ट्रपति कौन थे? श्री प्रणब मुखर्जी। दसवां क्वेश्चन, कोविड 19 महामारी के कारण शैक्षणिक वर्ष 2020-21 के लिए पाठ्यक्रम में 30% की कटौती करने का फैसला किसने किया? अभी तक स्कूल कॉलेज सब कुछ बंद है और इसीलिए एक राज्य ने डिसीजन लिया है कि एक साल का जो सिलेबस होता है इसमें 30% की कटौती की जाए, क्योंकि बच्चे स्कूल पढ़ने नहीं जा रहे हैं तो वो कहां पर पढ़े, और इसीलिए यह कदम उठाया है हाल ही में असम राज्य की सरकार ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है असम। तो देखो 30% की कटौती करने का फैसला परिषद की शिक्षा समिति की हाल ही में हुई बैठक में लिया गया। कहां पर? असम में। और यह फैसला कला, वाणिज्य और विज्ञान के सभी 11वीं और 12वीं के विद्यार्थियों के लिए निश्चित शर्तों के साथ लागू किया जाएगा, निश्चित शर्तों के साथ। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन कहां किया गया? ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन हाल ही में हमारी आर्थिक कैपिटल कौन सा शहर? मुंबई। जी हां दोस्तों, मुंबई में हाल ही में ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है मुंबई। तो मुंबई में ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? हमारे अर्जुन मुंडा द्वारा। किसके द्वारा? अर्जुन मुंडा द्वारा। तो अर्जुन मुंडा हमारे किस मंत्रालय के मंत्री है, वो भी एक क्वेश्चन बनता है। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री है अर्जुन मुंडा, और उन्होंने हाल ही में ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन मुंबई में किया। और ट्राइब्स इंडिया शोरूम आदिवासी लोगों की आजीविका को बढ़ावा देने के लिए ट्राइफेड जनजातीय मामलों के मंत्रालय की एक पहल है, इसके तहत इस शोरूम का उद्घाटन किया गया है। और आगे बात बताऊं तो इस चुनौतीपूर्ण समय में यानी कि कोविड 19 के समय में जनजातीय आय बढ़ाने के लिए ट्राइब्स इंडिया ऑन व्हील्स भी लॉन्च किया गया है। और इसके जरिए जो आदिवासी है वो अपने कौन-कौन से उत्पाद शहर में बेच सकते हैं, तो जंगली शहद, जैविक हल्दी, आंवला, अदरक, काली मिर्च आदि को वो बेच सकते हैं और अपनी आमदनी में बढ़ावा कर सकते हैं। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में किसको शामिल किया गया? ICC cricket hall of fame में हाल ही में शामिल किया गया है जैक कैलिस को, जहीर अब्बास को, लिसा स्टालेकर को। यानी कि उपर्युक्त सभी तीनों खिलाड़ियों को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उपर्युक्त सभी। और सबसे पहले बात करते हैं जैक कैलिस की, तो वो किस देश के बल्लेबाज है? दक्षिण अफ्रीका के महान ऑलराउंडर है जैक कैलिस। सिर्फ बल्लेबाज ही नहीं, ऑलराउंडर है। और कैलिस हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले चौथे दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी बन गए। कौन से नंबर के? चौथे दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी। और दूसरे व्यक्ति है जहीर अब्बास, किस देश के है? पाकिस्तान। पाकिस्तान के महान बल्लेबाज है यह जहीर अब्बास। और अब्बास हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले छठे पाकिस्तानी खिलाड़ी बन गए हैं। कौन से नंबर के? छठे। और तीसरी बात करें तो यह महिला लेडी जिसका नाम है लिसा स्टालेकर, जन्म भारत में हुआ है, पुणे में जन्मी पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान लिसा स्टालेकर। और स्टालेकर ऑस्ट्रेलिया की 27वीं और इस सूची की 9वीं महिला खिलाड़ी है। यानी कि सूची की बात करें तो 9वीं महिला खिलाड़ी है जिसे इस आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। लेकिन देश के लिहाज से बात करें तो देश में 5वीं यह महिला है। कौन से नंबर की? 5वीं महिला है। तेरहवां क्वेश्चन, वन अरेंज्ड मर्डर नामक पुस्तक किसने लिखी है? और यहां आप देख सकते हैं इस किताब का front page, one arranged murder, और इस किताब को लिखा है चेतन भगत ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है चेतन भगत। वो बहुत ही अच्छे नॉवेलिस्ट है। क्या नाम है? चेतन भगत ने इस वन अरेंज्ड मर्डर नामक किताब को लिखा है। लेकिन लॉन्च कब किया जाएगा? वन अरेंज्ड मर्डर नामक पुस्तक का विमोचन कब किया जाएगा? 28 सितंबर 2020 को। कब? 28 सितंबर 2020 को। और पुस्तक किसके द्वारा प्रकाशित की जाएगी? वेस्टरलैंड पब्लिकेशन लिमिटेड के द्वारा इस किताब को लॉन्च किया जाएगा। और चेतन भगत की 9वीं नोवेल और कुल मिलाकर 11वीं पुस्तक है चेतन भगत की। इससे पहले उनकी पुस्तक the girl in room 105 थी। यहां पढ़ सकते हैं चेतन भगत की यह किताब जिसका नाम है the one girl in room number 105। Okay दोस्तों, और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में एकेडमी ऑफ क्लासिकल और फोक आर्ट्स कहां खोला गया?
हमारी नई शिक्षा नीति 2020 के तहत इस तरह का एकेडमी ऑफ क्लासिकल और फोक आर्ट्स खोला गया है आईआईटी खड़गपुर ने, और इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर था आईआईटी खड़गपुर। सही आंसर देने वाले हमारे बहुत ही सब्सक्राइबर फ्रेंड, दिन ब दिन संख्या बढ़ती जा रही है और हमें खुशी हो रही है। बस इसी तरह उम्मीद रखता हूं कि आप हमें ज्यादा से ज्यादा रिस्पॉन्स दीजिए, लाइक करें और आपके दोस्तों को इस वीडियो की लिंक शेयर करें। सही आंसर देने वाले हमारे सब्सक्राइबर फ्रेंड है चेतन जे राजपूत, रणजीत सिंह वाघेला, पटेल मयंक, दीपक रोजासरा, वणकर नितिन कुमार फ्रॉम अहमदाबाद, शिवानी रानी कश्यप फ्रॉम दिल्ली से डिटेल में हमेशा आंसर लिखती है, राठौड़ भावना, अक्षय भरवाड़, ग्रामभड़िया राहुल, डोडियार नितिन, अरबाज खान। सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है जिसके नाम मैं लेना चाहूंगा, योगेश रावत, सहदेव धोलकिया, एस सी जी, किरण बेन, वसराम भाई, चुडासमा मोहन, वाला संजय, अंकित भूत, कन्हैयालाल, अर्पणा पटेल, प्रियांक चौधरी, विकास कुमार जल गोविंद चाक और नीरज कुमार, वो हमारे साथ पहली बार जुड़ चुके हैं, तो आपका भी हमारे चैनल में स्वागत है। और पहली बार आंसर भेजा है योगेश रावत, तो आपका भी हमारे चैनल में स्वागत है। चलिए अब बात करते हैं आज के वीडियो के क्वेश्चन की। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में नुआखाई पर्व किस राज्य में मनाया गया? चार स्टेट के नाम आपकी स्क्रीन पर है और आपको बताना है नुआखाई पर्व किस राज्य में मनाया गया। और इसका मीनिंग भी मैंने आपको कल बताया था। यदि आपको आंसर पता है तो डिटेल में आंसर लिखना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। आंसर देना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो आप हमें एक छोटी सी रिप्लाई कर सकते हैं, रिस्पॉन्स दे सकते हैं। मैं उम्मीद रखता हूं कि साढ़े चार पांच घंटों की कड़ी मेहनत के बाद जब यह वीडियो बनकर आपके सामने आता है तो आप हमें छोटी सी हेल्प कीजिए, हमारे इस चैनल की लिंक आपके दोस्तों तक शेयर करें। ओके, कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।